अब आइए नित्य वास्तु। तो अब आपने देखा स्थिर वास्तु था और चर वास्तु, इनमें छत डली हुई थी। छत चाहे परमानेंट हो, छत चाहे टेम्परेरी थी, लेकिन छत थी। तो जब छत डल गई तो अंदर बैठे हो आप, आपको मुख इधर उधर करने की जरूरत नहीं है, जो लोग करवा रहे हैं कि जिधर मुंह कर लो उधर मुंह कर लो, क्योंकि ऊपर छत डली हुई है। मेन चीज है जिधर भी आपकी विंडोज हैं, जिधर बरामदा है, जिधर बालकनी है, जिधर वेंटिलेटर है, जिधर ओपनिंग्स हैं इन जनरल, उधर से रेडिएशन आएंगी, ठीक है ना। तो उसमें मुंह इधर कर लो उधर कर लो, उससे कोई मतलब नहीं है, ये मैं बता दूं आपको साफ साफ। ये सब वहम डाल रखा है। असली चीज क्या है अब यहाँ पर, नित्य वास्तु। नित्य वास्तु डेली का जो वास्तु है उसमें वास्तु पुरुष दिन में हर तीन घंटे में दिशा बदलते रहते हैं, ठीक है। सुबह छह से नौ बजे के आसपास पूर्व की ओर मुख करके वह दक्षिणावर्त दिशा में चलता है। दक्षिणावर्त क्या, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज इधर ईस्ट में है सुबह तीन घंटे फेस, फिर इधर वेस्ट, इधर आग्नेय में, ऐसे क्लॉकवाइज चलता है। तीन घंटे यहाँ छः से नौ मान लो, फिर नौ से बारह, बारह से तीन, तीन से छः, छः से नौ शाम के, ठीक है ना, नौ से बारह, बारह से तीन, तीन से छः, इस तरह से, ठीक है ना। इस तरह से क्लॉकवाइज इस तरह वास्तु पुरुष चलता है। तो इधर मुख है, अब इसमें थोड़ा सा अलग है, इधर मुख है तो आपका मुख इधर होना चाहिए, ये मतलब है सीधा सा। वास्तु पुरुष का मुख इधर है सुबह सुबह। पृष्ठ सेवेद अर्कम, अर्क यानी सूर्य, सूर्य का सेवन पीठ की ओर से करें। तो सूर्य जब इधर है तो आपकी पीठ इधर होनी चाहिए, मतलब मुख इधर होना चाहिए। फिर इधर हो गया सूर्य तो आपका मुख इधर होना चाहिए। फिर सूर्य मिड डे में ही आया देखो तो आपका मुख किधर है, उत्तर की तरफ। फिर सूर्य इधर हो गया नैऋत्य में, आपका मुख किधर हो जाएगा, ईशान में। फिर सूर्य इधर है, आपका मुख किधर हो जाएगा, इधर। फिर सूर्य यहाँ हो जाएगा, आपका मुख किधर होगा, इधर। फिर सूर्य मिड नाइट में कहाँ पे है, नॉर्थ में, तो आपका सिर किधर, साउथ में। ये लॉजिक है, साउथ की तरफ सिर करके सोएं। सूर्य कभी अस्त नहीं होता, धरती अपने एक्सिस पे घूम रही है। तो रात में सूर्य यहाँ पर, दिन में क्या कहा गया भाई, नॉर्थ की तरफ फेस करो, नॉर्थ फेसिंग, नॉर्थ फेसिंग, ऐसे करते रहते हैं ना लोग, ईस्ट फेसिंग ऐसे करते रहते हैं। तो जब सूर्य मिड डे में दक्षिण में है, मिड डे में आपका फेस इधर नॉर्थ में, लेकिन ये घर के अंदर कोई मैटर नहीं करता, इधर भी करो, घर के अंदर अलग रूल है, बता देंगे आपको बाद में। ये है खुले में। आप सोचो आज की, आजकल अभी भी तो धूप सेक सकते हो आप, आजकल आप बैठे हो मिड डे में, अभी बाहर बैठ जाओ, चलो आप अगर इधर फेस करोगे आप कर ही नहीं सकते, आपको इधर पीठ करनी पड़ेगी साउथ की तरफ, जिधर सूरज है उधर पीठ करनी पड़ेगी और उल्टी तरफ फेस करना पड़ेगा, तब कहीं जाके आप किताब पढ़ पाओगे या अपना मोबाइल देख पाओगे या इवन किसी से बातचीत भी करनी है तभी कर पाओगे ढंग से। आपको सूर्य की तरफ पीठ करनी पड़ेगी, ये मतलब है सीधा, और करनी चाहिए। ये मैंने बता दिया। 24 घंटे में 8 दिशाएं पूरी हो जाती हैं। तो पृष्ठतः सेवेद अर्कम, पीठ की ओर से सूर्य का सेवन करें। जठरेण हुताशनम, जठर यानी पेट, पेट की तरफ से अग्नि का, मतलब जब आग ताप रहे हो आप तो आपका फ्रंट आग की तरफ होता है ना, आपका फेस, आपका पेट आग की तरफ होता है, जबकि सूर्य का सेवन करना हो तो पीठ कर लो सूर्य की तरफ, ठीक है। बस ये रूल हमेशा ध्यान रखना है। पृष्ठतः सेवेद अर्कम जठरेण हुताशनम। तो ये हमने टेबुलर फॉर्म में यहाँ दे दिया है। सुबह सुबह 6 बजे के लगभग सूर्य की दिशा क्या है? पूर्व, पूर्व दिशा में सूर्य उग रहा है ना, sun rises in the east, ये सबको पता है। तो आपको किधर करना है? ये वास्तु पुरुष का ही लिख दिया, चलो यहाँ पर वास्तु पुरुष का मुख किधर हो? पश्चिम की ओर। सूर्य की दिशा पूर्व में, वास्तु पुरुष का मुख पश्चिम में, वास्तु पुरुष आप खुद हो, ऐसे मान लो। वास्तु पुरुष आप खुद हो, वास्तु पुरुष का फेस यानी कि आपका फेस यानी आपकी मैक्सिमम ओपनिंग्स शरीर की, वो किधर हो? पश्चिम की ओर। फिर 9 बजे के, के लगभग, 9 बजे के लगभग कहाँ है? आग्नेय दिशा में, ठीक है। सूर्य आग्नेय दिशा में है तो आग्नेय का उल्टा क्या है? वायव्य। आपका फेस वायव्य की ओर होना चाहिए। फिर 12 बजे के लगभग सूर्य का दक्षिण में, आपका किधर हो जाए? उत्तर में। बस ये मैंने समझा ही दिया आपको, बता दिया सारा।